Hello and welcome to the studio traders. Apollo hospital को आज के दिन हम ट्रेड करें। इसके अंदर जस्ट अभी हमने अपनी एक पोजीशन बनाई है 3754.50 पर। स्टॉप लॉस जो हमने अपना इसके अंदर लगाया है 3738.55 का हमारा स्टॉप लॉस है एंड टारगेट्स वगैरह जो भी हैं अभी हम आपको इन्फॉर्म करते हैं। काफ़ी बड़ा मूवमेंट हो रहा है। एंट्री लेने के बाद में देखिए काफ़ी अच्छी एक हेल्दी कैंडल बनी हमारी। यहाँ पर सबसे पहले अपनी ट्रेड बुक ओपन कर लेते हैं। ये अपनी ट्रेड बुक है, सो पोजिशन बुक ओपन करते हैं। पोजिशन बुक में ओवरऑल आप देख सकते हो 3376.85, 3000 रुपीज़ के अराउंड हमारा प्रॉफिट चल रहा है इस वक्त का। और जो एंट्री प्राइस हमारा 3754.50 का हमारा एंट्री प्राइस है। ये अप साइड का जो आप लेवल देख रहे हो 3754.50, 3900 के अराउंड हम लोग प्रॉफिट के अंदर बने हुए हैं। अब चलते हैं सीधे अपोलो हॉस्पिटल के चार्ट के ऊपर। देखिए क्या पोजिशनिंग इसकी रही है, क्यों हम इसको ट्रेड कर रहे हैं अपसाइड की तरफ, इसके एंट्री, इसके स्टॉप लॉस, इसके टारगेट पॉइंट, इसके डे टाइम फ्रेम के लेवल को किस तरह से हमने डिफाइन किया है और मेन चीज़ के प्राइस का trend हम किस तरह से आइडेंटिफाई कर रहे हैं आज के दिन। अभी डे टाइम फ्रेम के लेवल पर आप आ जाए। डे टाइम फ्रेम पर आपको ये स्टॉक कहाँ पर लग रहा है ये देखिए, प्राइस 1 2 3 4 5। अगर हम पूरा एक लो लेकर के चलेंगे तो प्राइस का एक सपोर्ट पॉइंट आपको मिलेगा इस वाली जगह पर और जो हमारी एंट्री है इस वाली जगह पर। ये पूरी की पूरी हम एक रेंज ड्रॉ कर देते हैं यहाँ पर। ये हमारी अपनी एक रेंज है और इसके पहले प्राइस हमारे किस रेजिस्टेंस को ब्रेक करके आया है, इस वाले पॉइंट को। तो कुल मिलाकर के क्या हम ये मान सकते हैं कि ये वाला एरिया, ये वाला पॉइंट हमारा एक सपोर्ट पॉइंट है। अब इस सपोर्ट पॉइंट के पास में किस तरह के मूवमेंट आपको दिख रहे हैं हमें ये देखना होगा। अब जब हम ये देख रहे हैं कि प्राइस का trend किस तरह से हमें आइडेंटिफाई करना है तो कुछ एक चीज़ें हैं जो कि इससे पहले हम लोगों को रेडी रखनी होंगी अपने पास। सबसे पहला ज़रूरत पड़ेगी कि आप किस स्टॉक के अंदर अपनी जो प्लेसिंग फाइंड कर रहे हो, प्लेसिंग इन द सेंस कि प्राइस किस लेवल पर है, किस जगह पर है, वो लेवल आपको आइडेंटिफाई करना होगा। आपके अपने तरीके हो सकते हैं, हो सकता है डे टाइम फ्रेम से आप लेवल्स को आइडेंटिफाई करो, हो सकता है आप 4 आवर्स से करो, कोई भी टाइम फ्रेम आपका हो सकता है। हमारा अपना मानना है या जो हम जिस तरह से आइडेंटिफाई करते हैं वो मेरा डे टाइम फ्रेम का लेवल है। अब डे टाइम फ्रेम के लेवल को आप रीड करो, इसको हम लोग किस तरह से देख सकते हैं, जैसे कि एक ये वाला पॉइंट हो गया। यहाँ पर देखिए कैंडल्स पर समझाने से पहले हम आपको कुछ ड्राइंग्स बनाकर दिखाते हैं, बिकॉज ड्राइंग्स से थोड़ा सा ईजी होगा समझना। देखिए कुछ ड्राइंग्स हमने बनाई हैं, जो पॉइंट्स अभी हम आपको बोल रहे थे कि प्राइस का trend समझने के लिए हमें उसकी पोजीशन देखनी हो।
आप प्राइस अगर
अब प्राइस मेरा नीचे की दिशा में गिर रहा है और ये इसका एक कंसोलिडेशन का पॉइंट है, ये वाला पॉइंट। इसके बाद में प्राइस हमारा यहाँ तक करीब कंसोलिडेट हुआ है एक लेवल, एक रेंज में। इसके बाद में फिर से अप साइड का एक मूवमेंट हमको मार्केट ने दिखाया और ये वाले जो स्विंग पॉइंट्स थे हमारे, इनको प्राइस ने ब्रेक कर दिया। दो चीज़ें हैं देखिए इस पूरे एरिया के अंदर। एक सबसे पहला कि प्राइस ने डाउन मूव दिखाते हुए, प्राइस ने डाउन मूव दिखाते हुए हमें यहाँ तक का एक मूवमेंट शो किया और यहाँ पर कुछ एक स्विंग्स बना दिए और इन स्विंग को अप साइड की तरफ ब्रेक कर दिया। स्विंग इन द सेंस कि रेजिस्टेंस बना दिए गए हैं मेरे हायर टाइम फ्रेम पर और प्राइस ने हमारे उस रेजिस्टेंस को ब्रेक किया।
और अगेन देखिए इस एक कैंडल ने अगर हम मान के चलते हैं कि ब्रेक किया तो उसके बाद में प्राइस जब नीचे की दिशा में गिरा है तो इसको यहाँ से रिजेक्शन मिले हैं। देख रहे हैं बड़ी बड़ी सी ये विक प्राइस के अंदर ये विक क्या शो करती है कि यहाँ से प्राइस को एक सपोर्ट मिल सकता है। दो पॉइंट्स हैं देखिए, सबसे पहले तो प्राइस ने यहाँ पर एक स्विंग बनाया, स्विंग ब्रेक करके जब ये ऊपर की दिशा में गया तो सेम स्विंग, इस वाले स्विंग को ही प्राइस ने एक सपोर्ट में कन्वर्ट किया। अब यहाँ से प्राइस के अंदर की एक्टिविटी आप देखिए, अब इन रिजेक्शंस की अपनी अलग वैल्यू होती है, किस कैंडल में कितना रिजेक्शन मिला है हमको, या फिर उसकी बॉडी का मूवमेंट क्या है, इनके रिजेक्शंस क्या हो रहे हैं। एक तरह से रिजेक्शन हमें शो करती है कि मार्केट अगर किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट से सपोर्ट ले रही है तो एक टाइम फ्रेम, लाइक अगर आप मंथली टाइम फ्रेम को देख रहे हो तो मंथली टाइम फ्रेम पर जितना बड़ा रिजेक्शन दिखेगा, और डे टाइम फ्रेम पर जब आप उन्हीं रिजेक्शन को लोअर टाइम फ्रेम पर चेक करने आओगे तो पता चलेगा कि यहाँ पर तो कैंडल्स फॉर्म हुई हैं। डिपेंड करता है ये किस टाइम फ्रेम पर आप रिजेक्शन देख रहे हो। अभी हमने कहा ना कि आपको फिक्स करना पड़ेगा, आपको मूवमेंट किस प्राइस पर चाहिए, या फिर अगर आप प्राइस को रीड करना चाह रहे हो तो किस पॉइंट पर आप रीड करना चाह रहे हो, बेस क्या है उसका, आपका सिस्टम क्या है, क्या आपका सिस्टम फिक्स है। ऐसा तो नहीं है कि आप फोर आवर पर आज रीड करो, कल आप टू आवर पर गए, परसों फिर वन आवर पर चले गए, मन हुआ किसी का वीडियो देखे, लाइक मेरा ही वीडियो देखा, अब आप डे टाइम फ्रेम पर आ गए, फिर किसी का वीडियो देख लिया तो सिक्स आवर का टाइम फ्रेम यूज़ करा, वहाँ पर चले गए। किसी भी टाइम फ्रेम पर जाओ, कुछ ज़रूरी थोड़ी ना है, लेकिन जिस पर भी जाओ ना फिक्स हो जाओ कि मैं इसी पर देखना है, तो आपको नई नई चीज़ें दिखाई पड़ेंगी। वरना क्या फिर आप एक इधर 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 भटकाव की स्थिति में कभी भी आप परफेक्ट नहीं बन पाओगे। आई होप कि ये पॉइंट्स आपको समझ में आओगे। अब चलते हैं सीधे हम लोग अपने कैंडल्स पर। देखिए कैंडल्स पर क्या शो कर रही है हमारी। अभी जो हमने आपको एक पॉइंट बताया, सिंपल सी चीज़ें देखिए, बिल्कुल साफ साफ आपको दिखेगा कि प्राइस का मूवमेंट एक ऊपर से नीचे की दिशा में हुआ, यहाँ पर देखिए, और यहाँ पर आपका प्राइस पूरी तरह से कंसोलिडेशन के फेस में है ना। यहाँ से देखिए इस वाली कैंडल ने ब्रेकआउट किया और ब्रेकआउट के बाद में प्राइस हमारा हमारे इसी कंसोलिडेशन के रेजिस्टेंस के सपोर्ट पर है। क्लियर है? एक दो तीन चार। चौथा दिन है प्राइस जब हमको उसी लेवल पर मिला है, उसी जगह पर मिला, तो क्या हम ये मान सकते हैं कि प्राइस हमारे एक सपोर्ट लेवल पर है? हायर टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग हमको ये प्राइस स्ट्रॉन्ग लग रहा है, एक सपोर्ट लेवल पर है। अब देखिए एक दूसरा एंगल क्या होगा प्राइस को रेट करने का। इसके लिए हम क्या करेंगे, जितनी मार्किंग है सबको रिमूव कर देंगे। अब देखिए यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट कैंडल मेरे लिए कौन सी बन रही है, फोर्टीन ऑफ जून की कैंडल। हम इसका हाई मार्क कर लेंगे। यहाँ से देखिए प्राइस क्या कर रहा है, एक अप साइड का मूवमेंट हमें मार्केट ने यहाँ से शो किया, ऊपर की दिशा तक मार्केट गई है, नीचे की तरफ आया। सबसे पहली कैंडल जिसने हमें रिजेक्शन शो किया था वो थी ट्वेंटी सेकंड की कैंडल। इसके बाद में ट्वेंटी थर्ड में भी अपसाइड का मूवमेंट आया और फिर प्राइस ने क्या किया, अपना लो प्रोटेक्ट किया है। मतलब फोर्टीन ऑफ जून का हाई जब ब्रेक हुआ है तो यहाँ पर देखिए लो नीचे की तरफ लगा, इसके बाद में लो फिर अप साइड की तरफ शिफ्ट हो गया, फिर से लो अप साइड की तरफ शिफ्ट हो गया, फिर से लो अप साइड की तरफ शिफ्ट हो गया। मतलब बेशक प्राइस हमारी रेंज के अंदर फोर्टीन ऑफ जून के अंदर आने की कोशिश कर रहा है, बट बार बार ये रिजेक्ट हो रहा है अपसाइड की तरफ।
लोस अप साइड की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं। अगर प्राइस हमारा स्ट्रांग है तो देखिए वापस से प्राइस मेरा 3757.85 पर आया है। ये एक सपोर्ट पॉइंट है, यहाँ से देखिए प्राइस कितनी बार रिजेक्ट हुआ है। क्या हम इस पॉइंट को एक सपोर्ट पॉइंट मान सकते हैं? अब इतने दिन से मार्केट अपने जिस लो को प्रोटेक्ट कर रही थी, आज अगर वो लो ब्रेक हुआ तो मार्केट नीचे की तरफ गिर जाती। सिंपल सी चीज़ है ना, अगर मार्केट ने अपने लोस को प्रोटेक्ट करने की कोशिश की है पहले और अगर आज उस लो को ब्रेक किया है और इसको यदि नीचे की तरफ जाना है तो लोअर टाइम फ्रेम पर क्या होना चाहिए? सिंपल सी चीज़ है ना कि प्राइस नीचे की दिशा में आए और अपने लोस को ब्रेक करके नीचे की तरफ निकल जाए। बट आज देखिए क्या हुआ है, हमारे एग्जैक्ट पॉइंट पर 3757.85 पर कितनी ज़्यादा volume आई है। ये चीज़ हमने आपको काफ़ी बार बताई है कि volume का आ जाना किसी भी लेवल पर ये पॉसिबल नहीं है। किसी भी एक पॉइंट पर volume अगर ज़्यादा आ रही है तो उसका मतलब ये है कि वो लेवल कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट है। अब ऐसा नहीं कि कहीं पर भी ज़्यादा volume आ गया और आपने मार्क कर लिया। लेवल आपका प्री डिफाइंड होना चाहिए कि पहले से निर्धारित एक लेवल है। अगर प्राइस उस लेवल पर volume हमें शो कर देती है, एक ब्रेकआउट शो कर देती है, तो इसका मतलब ये होगा कि कहीं ना कहीं उस लेवल की एक अपनी एक इंपॉर्टेंस है। क्लियर है? अब देखिए volume के ब्रेकआउट कितने अच्छे हमारे लेवल पर मार्केट ने दिखाए और हमने क्या किया, क्या कहा अभी कि प्राइस को नीचे की तरफ गिरना था अगर ये वीक है तो, क्योंकि इसने क्या किया, प्रीवियस टू टू थ्री डेज का लो ब्रेक किया, जो लो थे एक कैंडल का जो लो पॉइंट होता है, यहाँ से देखिए प्राइस का लो अप साइड की तरफ शिफ्ट हो रहा है, ये वाला जो लो है ये अप साइड की तरफ शिफ्ट हो रहा है और अचानक से मार्केट हमारी नीचे की तरफ गिर गई। मतलब अगर लो प्रोटेक्ट होने थे तो इसने अचानक से प्रीवियस टू डेज का लो क्यों ब्रेक किया? अगर ब्रेक किया तो ये नीचे की तरफ निकल जाए। बट यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है, प्रोटेक्शन हो रहा है, volume आ रही है और प्राइस अपने लोस को ब्रेक करने की बजाय अपने हाई को ब्रेक कर रहा है। देख रहे हैं इसे कैंडल के थ्रू। इस तरह से हम कह सकते हैं कि हायर टाइम फ्रेम पर भी प्राइस हमको हमारे सपोर्ट पर मिला है और लोअर टाइम फ्रेम पर भी हमें कंफर्मेशन इसके अंदर मिले हैं, जिसके थ्रू हमने इसका अपना trend एक दिशा निर्धारित की। आई होप कि समझ में आएगा। अभी <laughs> जितनी क्लैरिटी के साथ हम समझा रहे हैं, हमें नहीं लग रहा है कि कोई और समझाएगा इस तरह से। तो वीडियो अगर अच्छा लगता है, इससे आप कुछ सीखते हो तो उसको ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा और चैनल पर अगर नए हो तो चैनल को Subscribe ज़रूर कीजिए। थैंक्स। आगे बढ़ते हैं। तो बहुत सारी चीज़ें हमने यहाँ पर आपको क्लियर कर दी हैं। अब बारी आती है, देखिए ये तो डे टाइम फ्रेम की बात थी। अब यहाँ पर देखिए वापस से डे टाइम फ्रेम पर चले, समझ में आ रहा है ना कि इस एक कैंडल के थ्रू किस तरह से हम लोग प्राइस को रीड कर रहे हैं। लोस प्रोटेक्टेड और प्राइस मेरा अप लोअर टाइम फ्रेम पर यहाँ पर रिजेक्शन मार्केट हमें शो कर रहे हैं। तो इसके अंदर हमारी जो एंट्री है three seven five four point five zero की हमारी एंट्री है। स्टॉप लॉस जो हमने अपना इसके अंदर लगाया है three seven three eight double five का मेरा स्टॉप लॉस है। टारगेट एक्चुअली जो हम लेकर के चल रहे हैं इसके अंदर हमारी ये ग्रीन वाली कैंडल का हाई पॉइंट है, बट इससे पहले जो भी आपने एक लाइन देखी होगी मेरे टारगेट की, वो थोड़ा इससे ऊपर थी दस रुपये, three eight three four point फोर फाइव के अराउंड हमारी लाइन थी, ये हमारा टारगेट पॉइंट है। लेकिन हम थोड़ा सा अवेयर रहने की कोशिश करेंगे अपनी इस एक वाली कैंडल पर, ठीक है, थ्री एट थ्री फाइव पर। बट प्राइस जब अपसाइड की तरफ जाएगा, देखते हैं three eight three, three eight two five पर किस तरह के मूवमेंट होते हैं। प्राइस अगर अपसाइड की तरफ ही निकलता है तो हम वेट करेंगे। सो कोई बड़ा मूवमेंट होता है या फिर कोई एक्टिविटी हम करते हैं तो आपको इन्फॉर्म करते हैं। देखिए सारा मूवमेंट आपके सामने है। तो जो भी पॉइंट्स हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं वो कोई किताबी नॉलेज नहीं है, सारी चीज़ें लाइव मार्केट की हैं, लाइव मार्केट की एक्सपीरियंस की हुई चीज़ें हैं। जिस तरह से हम ट्रेड एग्जीक्यूट कर रहे हैं वो पॉइंट्स कहीं ना कहीं हम आपको समझाने की कोशिश करते हैं, वो पॉइंट ऑफ व्यू देने की कोशिश करते हैं। परफेक्ट, चलिए आगे बढ़ते हैं एंड कोई बड़ा मूवमेंट होता है इसके अंदर तो इन्फॉर्म करते हैं आपको। इस वक्त जो प्राइस हमारा चल रहा है three eight zero seven point four zero के अराउंड हम प्राइस को होल्ड कर रहे हैं। इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट है nine thousand nine hundred fifty eight rupees and eighty पैसे के अराउंड हम लोग अपने प्रॉफिट्स को होल्ड करें और अभी ये हमारा प्रॉफिट टेन थाउजेंड और इलेवन पॉइंट फाइव के तक पहुँच चुका था, टेन थाउजेंड हो चुका है। प्राइस का मूवमेंट हमें ऐसा लग रहा है कि कभी भी डाउन साइड की तरफ हो सकता है, बड़ी सी ब्लैक कैंडल हमें शो कर सकती है मार्केट। प्राइस अगर नीचे निकलता है और हमारी ग्यारह बजकर बीस मिनट की ये वाली जो कैंडल है, प्राइस अगर इस वाली एक कैंडल के नीचे जाकर के अगर क्लोजिंग देता है तो फिर हमें यहाँ से बाहर निकलने का प्लान बनाना होगा, बिकॉज ये एक सपोर्ट पॉइंट है। और अगर प्राइस अप साइड की तरफ गया तो थ्री एट टू फोर पर ही नहीं रुकेगा, थ्री एट थ्री जीरो तक जा सकता है। बट मूवमेंट अभी के ठीक ठाक ही मूवमेंट है, हालांकि स्लो मूवमेंट है, कोई इतने बड़े खास मूवमेंट नहीं है। अगर ये दो कैंडल्स हम लोग छोड़ दें, क्योंकि ये थ्री फोर परसेंट की कैंडल है और लगभग फोर सिक्स परसेंट की कैंडल है, और इसके बाद का जो मूवमेंट है थोड़ा सा साइड वे मूव हमें दिखाया मार्केट ने। जितनी बड़ी ये एक कैंडल है उतना बड़ा प्राइस हमको मूव किया है। कितने में आ, टोटल जो कैंडल्स यहाँ से हमें दिख रही हैं, देखिए फिफ्टीन बार्स बनी, मतलब fifteen candle. One hour and fifteen minutes में प्राइस का जो मूवमेंट है वो चौदह रुपये तीस पैसे का zero point three eight percent इतना सा मूव प्राइस ने किया है। सो, कुछ इतना बड़ा खास मूवमेंट नहीं है। हाँ, प्राइस के अंदर हम एक्सपेक्ट करें कि अप मूव अगर दिखाते हैं तो अच्छा खासा प्रॉफिट हमें लगभग तेरह चौदह हज़ार या पंद्रह हज़ार रुपये तक का प्रॉफिट मार्केट शो कर सकती है। वेट करेंगे उसके लिए। देखिए एंट्री कर ली है, हर बार हम बोलते हैं कि अपने स्टॉप लॉस को तो हम नहीं छुएंगे, इसको ट्रेल नहीं करेंगे, बिकॉज अब क्या हम कर सकते हैं। देखिए ट्रेलिंग का मेरा अपना व्यू क्या है, क्योंकि सभी का अपना अलग व्यू है। हमारा मानना क्या है स्टॉप लॉस को, स्टॉप लॉस ट्रेलिंग को लेकर के कि अगर हमने यहाँ पर अपना स्टॉप लॉस लगाया three seven three eight point double five पर, उस वक्त जो हमने अपनी एंट्री ली थी वो एंट्री मेरी कहाँ पर थी, इस एक जगह पर थ्री सेवन फाइव फोर। यहाँ पर क्यों ली, बिकॉज ये एक रेजिस्टेंस पॉइंट है। प्राइस अप में गया, रिट्रेस हुआ, स्टॉप लॉस को हमने काउंट किया, अपनी क्वांटिटीज निकाली और अपना स्टॉप लॉस लगा दिया। ठीक है, फिर से सुनिए, प्राइस अप साइड की तरफ गया, एक रेजिस्टेंस बना, ब्रेक किया मार्केट ने, एक रिट्रेसमेंट और प्राइस का यहाँ पर स्टॉप लॉस। अब अगर मार्केट डाउन साइड की तरफ गिरती है, क्योंकि यहाँ पर हमने इसलिए एंट्री ली because this was a important level.
एक बहुत ज़रूरी पॉइंट था, अगर प्राइस हमारे रिट्रेस करता है तो 3754 तक आ करके वापस ही अपसाइड की तरफ जाने की कोशिश करेगा, ऐसा होगा। और इस कंडीशन में अगर हम अपने स्टॉप लॉस को अपसाइड की तरफ ला करके रख देंगे तो मेरा स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा। अब क्योंकि प्राइस अगर रिट्रेस करेगा तो सबसे ज़्यादा उम्मीद कहाँ तक है प्राइस के आने की, 3754 तक, यहाँ तक आएगा, स्टॉप लॉस लेगा, ऊपर चला जाएगा। यही होता है मोस्ट ऑफ द केस में, ऐसा ही होगा। तो स्टॉप लॉस जब हमने लगाया है, ये ये समझ करके लगाया है कि प्राइस हमारा हमारे सपोर्ट पॉइंट या फिर हमारे एंट्री प्राइस के मे बी यहाँ तक या यहाँ तक आए, फिर यहाँ से ऊपर चला जाए, होल्ड करेंगे ना। अब स्टॉप लॉस यहाँ रख दिया, इसके बाद में स्टॉप लॉस यहाँ रख दिया, फिर स्टॉप लॉस यहाँ रख दिया, फिर स्टॉप लॉस यहाँ रख दिया। वो तो क्या करेगा, इसको तो रिट्रेस होना ही है। तो प्राइस जैसे ऊपर गया, हम यहाँ पर अपना स्टॉप लॉस कहीं रख देते हैं, या आके हिट कर देता, फिर ये ऊपर निकल गया। तो ऐसा नहीं करना है, इस स्टॉप लॉस को हम बिल्कुल भी नहीं छुएंगे। हाँ, इसका दूसरा बहुत अच्छा तरीका है किस तरह से हम लोग यहाँ पर अपने प्रॉफिट्स को सेव कर सकते हैं, इसका दूसरा मेथड भी होता है। फिर कभी उस मेथड के ऊपर हम डिस्कशन करेंगे या क्लास वगैरह में अक्सर हम डिस्कस करते रहते हैं इसके ऊपर। सो, अभी फ़िलहाल होल्ड करते हैं अपने प्राइस को, eleven thousand nineteen ninety seven rupees के अराउंड हमारा प्रॉफिट चल रहा है यहाँ पर। एग्जिट करते हैं तो इन्फॉर्म करते हैं आपको। तो मेंबर्स यहाँ से एग्जिट मारते हैं, बिल्कुल अब मन नहीं यहाँ पर रुकने का, बिकॉज हम ये चाह रहे थे कि प्राइस का अगर ब्रेकआउट होता है तो एक मूवमेंट हमें दस रुपये का या पाँच रुपये का मिलेगा। बिकॉज यहाँ से अगर मूवमेंट होता है तो हमें कुछ ना कुछ प्राइस यहाँ पर कुछ परसेंटेज और मिल सकती थी, लाइक 0.50% या 0.30% की, बट उम्मीद नहीं, बिकॉज जब जब प्राइस यहाँ पर आ रहा है देखिए रिजेक्शन दिखा रहा है। डे टाइम फ्रेम पर हमने अपनी एक कैंडल को फाइंड किया था जो कि एक ग्रीन कैंडल थी हमारी ट्वेंटीन्थ ऑफ जून की, ये वाली कैंडल। इसके हाई पर प्राइस आने के बाद में रिजेक्ट हो रहा है, बार बार रिजेक्ट हो रहा है वहाँ से। हालांकि रिजेक्शन बहुत ज़्यादा देर तक टिक नहीं रहा है, प्राइस वापस उसी लेवल पर पहुँच रहा है। तो कुल मिलाकर के सिग्नल तो ये, ये हो रहा है कि प्राइस में मूवमेंट हमें अप साइड की तरफ की दिख सकती है, बट कहीं ना कहीं ये भी लग रहा है कि अब हमें रिस्क नहीं लेना चाहिए, बिकॉज यहाँ से प्राइस हमारा रिजेक्ट हो रहा है। ज़्यादा सोचेंगे नहीं, इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट चल रहा है thirteen thousand three hundred and fifty five rupees and sixty पैसे का प्रॉफिट है हमारा। एक काम करते हैं, यहाँ से एग्जिट करते हैं हम लोग, बिकॉज हमारा जो टारगेट था लगभग लगभग हमको अचीव हो चुका है। Three eight two four point five zero copy and यहाँ पर आते हैं ऑर्डर बुक में, अपनी स्टॉप लॉस ऑर्डर को हम लोग करते हैं cancel. Order has been cancelled successfully placed. Okay, अब position book square of NSC लीजिए पेस्ट 3824.50। कुछ कुछ ऑर्डर निकल चुका है हमारा। कितना निकला है? 107 क्वान्टिटीज अभी हैं बची हुई है। 3824.50।
सारी क्वांटिटीज़ मिली नहीं हम लोगों को, हाफ क्वांटिटीज़ निकले और हाफ होल्ड कर रहे हैं हम। अब हम अपने ट्रेड से बाहर हो चुके हैं और ये वाली जो हमारी कैंडल है दो बजे की कैंडल एग्जैक्ट इसने हमको हमारा टारगेट दे दिया। और यहाँ पर ओवरऑल जो आज का हमको प्रॉफिट अचीव हुआ है 13,500 के अराउंड का प्रॉफिट है। एंड ऑर्डर बुक एक बार देख लेते हैं। ऑर्डर बुक में देखिए स्टॉप लॉस का हमारा जो ऑर्डर था 3738.55 का, इसको हमने कैंसिल कर दिया था। एंड एग्जिट जो हमको मिली है, जो सेलिंग प्राइस मिला है 3824.50 का हमारा सेलिंग प्राइस, इसको कॉपी कर लेते हैं 3824.50 का। तो जितनी भी क्वांटिटीज़ हमारी थी सारी की सारी निकल चुकी हैं। एंड पोजीशन बुक में ओवरऑल जो हमारा प्रॉफिट है 13,500 के अराउंड का प्रॉफिट आज के इंटरडे सेशन का। सो, आज का ट्रेड हम लोग यहीं पर ख़त्म करते हैं। एंड आई होप कि आज की वीडियो से ज़रूर कुछ ना कुछ आपने सीखा होगा। थोड़ा सा लंबा वीडियो होगा बेशक, बट जितना हो सकता है समझाने की और अपने इस ट्रेड को एक्सप्लेन करने की कोशिश की। थैंक्स एंड वीडियो को लाइक कीजिएगा। और अब हम लोग मिलते हैं अपने नेक्स्ट trading सेशन में, यानी कि कल। आप लोग TELEGRAM CHANNEL मेरा ज्वाइन कर सकते हो। कोई भी अच्छा सा ट्रेड अगर हमको मिलेगा, कोई स्टॉक मिलेगा तो उसको अपने TELEGRAM CHANNEL पर हम मॉर्निंग में शेयर कर देंगे। टेलीग्राम ग्रुप में हम अक्सर बताते रहते हैं, टेलीग्राम ग्रुप में आपको क्या मिलेगा, उसके अंदर कुछ मैजिक, कुछ जादू नहीं है। वो जो टर्म मार्केट में यूज़ करते हैं ना जैकपॉट, तो जैकपॉट वैकपॉट जैसा कुछ नहीं होगा। सिंपल सी चीज़ है, ट्रेड एग्जीक्यूट करना है ना। अगर कुछ प्रॉब्लम आपको हो रही है स्टॉक सिलेक्शन को लेकर के, हम स्टॉक सेलेक्ट करके दे देंगे। निफ्टी के लेवल्स आइडेंटिफाई करने में प्रॉब्लम हो रही है, निफ्टी के लेवल्स आइडेंटिफाई करके हम आपको दे देंगे। स्टॉक के लेवल आइडेंटिफाई करके दे देंगे। इतनी सारी चीज़ें आपको मेरे TELEGRAM CHANNEL पर जब ज़्यादा से ज़्यादातर मिल जाती हैं। निफ्टी के लेवल्स तो हम रोज़ दे देते हैं। सो TELEGRAM CHANNEL आप ज्वाइन कर सकते हो। कुछ ना कुछ आपको मेरे टेलीग्राम के थ्रू जितना हो सकता है हम हेल्प करने की कोशिश करते रहते हैं। Thanks and we will meet again.